दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JIO FINANCIAL SERVICES के शेयर के बारे में। जैसे कि आपने अभी तक जियो फाइनेंशियल के शेयर में कोई खास मोमेंटम देखा नहीं था, कोई खास तेज़ी देखने को मिली नहीं थी, लेकिन अब जैसा कि पिछले हफ्ते हल्की फुल्की इसमें तेज़ी की जो शुरुआत हुई है, तो उम्मीद यह है कि नेक्स्ट हफ्ते भी आपको यहाँ पर तेज़ी का माहौल देखने को मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसलिए कि हल्की फुल्की तेज़ी शुरुआत हो गई, नहीं, ऐसा नहीं, रीजंस कुछ और भी हैं। अभी जो पिछले महीने का डेटा निकल कर आ रहा है, अभी देखा जाए तो पूरा डेटा आया भी नहीं है, लेकिन इस डेटा में आप देखेंगे कुछ फंड हाउसेस ने बहुत अच्छी खासी खरीदारी जियो फाइनेंशियल्स के शेयर में करी है। और स्पेशल बात यह भी है कि सिर्फ ना खरीदारी ही नज़र आ रही है, बिकवाली का कोई भी अभी तक तो एटलीस्ट नाम निशान दिखाई दे नहीं रहा। तो ये चीज़ें सब हम देखेंगे आज की इस वीडियो में, और साथ में जियो के लिए कुछ बेहतरीन टारगेट की भी यहाँ पर उम्मीदें निकल कर आ रही हैं, उसके हिसाब से भी बातें करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो दो सौ तैंतालीस रुपये पैंसठ पैसे के आसपास ये काउंटर जो क्लोज भी हुआ था। और बात अगर उतार चढ़ाव की करी जाए तो लगभग लगभग एक परसेंट के आसपास की आपको यहाँ तेज़ी भी देखने को मिली थी। बात अगर पिछला ट्रेडिंग सेशन की तो ठीक है, लगभग एक परसेंट के आसपास की तेज़ी थी भी, लेकिन ना अगर इससे आगे की हलचल देखें कि इसके आगे की चीज़ें किस तरीके की देखने को मिली थी, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। एक हफ्ते में, एक हफ्ते के रिटर्न जो आए हैं वो हैं लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास के, ठीक है। वहीं अगर हम एक महीना देखें तो एक महीने में कोई रिटर्न इसमें दिखाई दिए नहीं। और काउंटर जब से लिस्ट हुआ है तब से लेकर आज तक अगर आप इसे देखेंगे तो इसमें जो ओवरऑल रिटर्न है वो दो परसेंट के नेगेटिव ही है। तो रिटर्न्स की तो बात अभी इसमें कोई भी अच्छी दिखाई दे नहीं रही, हालचाल जो है वो खो, आ, कोई खास अच्छा रिटर्न के मामले में तो एटलीस्ट दिखाई नहीं दे रहा। और जब रिटर्न अच्छे दिखाई नहीं दे रहे तो डेफिनेटली लोगों को डिसअपॉइंटमेंट हुई है, क्योंकि ना जब ये काउंटर लिस्ट हुआ था उससे पहले यहाँ पर बातें जो निकल कर आ रही थी वो ये थी कि इसमें बहुत अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं, बहुत बढ़िया टारगेट इसके निकल कर आ सकते हैं, इस तरीके की ही बातें आप अगर देखते तो आपको देखने को मिल रही थी। लेकिन लिस्टिंग के बाद, लिस्टिंग के बाद इस काउंटर ने काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है लोगों को। रिटर्न तो खैर अभी तक कुछ भी नहीं बने। लिस्ट हुआ था अगस्त में, इक्कीस अगस्त वाले दिन इसकी लिस्टिंग हुई थी, और तब से लेकर अगर आप आ, आज तक देखेंगे इसमें कोई खास रिटर्न बने ही नहीं, लोगों को डिसअपॉइंटमेंट ही हाथ लगी है। लेकिन उम्मीद है लोग अभी भी इसे लगा रहे हैं, ऐसी बात नहीं, उम्मीद है तो रिलायंस का शेयर है तो उम्मीदें तो बनती हैं, क्योंकि रिलायंस कोई छोटा मोटा ग्रुप तो है नहीं, तो जब रिलायंस का ग्रुप है तो श्योरली लोगों की उम्मीदें बड़ी हुई रहती हैं, तो वही आपको यहाँ भी देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि कुछ रिपोर्ट्स, कुछ न्यूज़ और टारगेट वगैरह तो ठीक है, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको सबसे पहले दिखाने की कोशिश करूँगा कि जो सिचुएशन आप देखेंगे, मतलब खरीदारी का जो डेटा निकल कर आया है लास्ट महीने का, लास्ट महीने मतलब दिसंबर का, दिसंबर का जो डेटा निकल कर आया है वो श्योरली काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है और वही मैं आपको अब दिखाता हूँ सबसे पहले। तो ये देखो आपके सामने मैंने रखा है जियो फाइनेंशियल्स का डेटा और ये दिसंबर 2023। हालांकि ये डेटा अगर आप देखेंगे तो अभी पूरा नहीं है, ये डेटा जो है पूरा डेटा नहीं है, तो अभी अपडेट होगा, डेफिनेटली अभी अपडेट होगा, लेकिन जितना भी डेटा दिखाई दे रहा है वो उसमें उतने में अगर आप देखेंगे तो उतने में भी चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छी ही दिखाई दे रही हैं। चलो एक बार देखते हैं। तो शुरुआत है क्वांट के ही फंड से। पहला फंड है जिसने इसमें खरीदारी करी क्वांट का एब्सोल्यूट फंड, और इस फंड में अगर आप देखेंगे क्वांट के एब्सोल्यूट फंड में तो तेरह परसेंट की हिस्सेदारी जो है इंक्रीज हुई है, इंक्रीज होती हुई दिखाई दी है। वहीं क्वांट का मिड कैप फंड भी अगर हम देखेंगे तो इन आ, यहाँ भी लगभग बत्तीस परसेंट की हिस्सेदारी इंक्रीज हुई है पहले के कंपैरिजन में। पिछले महीने में भी आपने देखा था कि क्वांट ने भारी भरकम खरीदारी करी थी और ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही फंड में करी हो, क्वांट की तरफ से अलग अलग फंड्स में खरीदारी हुई थी और काफ़ी बढ़िया खरीदारी देखने को मिली थी। तो वही आपको इस महीने भी देखने को मिल रही है। अब हम देखें क्वांट का वैल्यू फंड तेरह परसेंट की हिस्सेदारी बढ़ी, क्वांट का बिजनेस साइकिल फंड उन्नीस परसेंट और क्वांट का फोकस्ड फंड ग्यारह बारह परसेंट की हिस्सेदारी इंक्रीज हुई, ठीक है। अब यहाँ देखो क्वांट का डायनेमिक एसेट एलोकेशन फंड बाईस परसेंट की हिस्सेदारी बढ़ी है, क्वांट का लार्ज कैप फंड ग्यारह परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर इंक्रीज होती हुई दिखाई दी है, क्वांट का B F S I fund अट्ठाईस परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ भी बढ़ी है। फिर लास्ट में जो आपको फंड दिखाई दे रहा है उसका नाम है दोस्तों bank of India conservative hybrid fund, और इन्होंने करी है 155 की हिस्सेदारी इंक्रीज। तो इनकी अगर आप देखोगे जो 155 परसेंट की जो हिस्सेदारी इंक्रीज हुई है ये श्योरली बड़ा नंबर है, 10-20 परसेंट। वैसे तो वो क्वांट के अलग अलग फंड भी अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हिस्सेदारी वहाँ भी इंक्रीज हुई है, लेकिन फिर भी उसके कंपैरिजन में अगर हम एक ही फंड में अगर सीधा सीधा 155 परसेंट की हिस्सेदारी इंक्रीज हो गई तो ये अपने आप में बड़ा फिगर निकल कर आता है। तो ये तो दोस्तों दिसंबर का डेटा रहा था। अगर आप इससे पहले के महीने का भी देखते ना तो बहुत अच्छा ही डेटा था। नवंबर में भी अगर हमने देखा हो तो बहुत अच्छा डेटा निकल कर आया था, लेकिन वो अलग बात हो गई। अब आने वाले दिनों के हिसाब से सिचुएशन किस तरीके की हो सकती है, देखो नवंबर का डेटा खैर मैं ये दिखाऊंगा नहीं क्योंकि ये सब आपने देख रखा है। आ, आने वाले दिनों में क्या हालचाल नजर आ सकते हैं ये इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ देखो Jio Financial Services share price target 24, time to buy. Mukesh Ambani's company stock as it plan to enter mutual fund business soon. यहाँ अभी अभी एक रिसेंटली खबर निकल कर आई थी कि ब्लैक रॉक और रिलायंस का मतलब पार्टनरशिप देखने को मिल रही है, स्पेशली जियो की, जियो और ब्लैक रॉक की पार्टनरशिप, और ये पार्टनरशिप हो रही है म्यूचुअल फंड सेक्टर में एंट्री मारने के लिए। म्यूचुअल फंड सेक्टर ऑलरेडी बहुत बड़ा है, लेकिन इसमें जब JIO FINANCIAL Services उतरेगा तो आप देखेंगे कि माहौल कम्प्लीटली बदल जाएगा, कम्प्लीटली माहौल चेंज हो जाएगा। क्योंकि जियो जब किसी बिजनेस में आता है तो क्या करता है वो तो आपने देख रखा है। कहाँ जब ये मार्केट में टेलीकॉम में आए थे स्पेशली, और टेलीकॉम में इन्होंने जो तबाही मचा दी थी, दूसरी कंपनी को जड़ से ही उखाड़ दिया था। हालांकि म्यूचुअल फंड बिजनेस में ऐसा कर पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन देखना तो पड़ेगा कि जब ये आ, मार्केट में उतरेंगे तो कुछ ना कुछ फ़र्क तो डालेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि ब्लैक रॉक के साथ पार्टनरशिप में आ रहे हैं, और जब ब्लैक रॉक के साथ पार्टनरशिप आ रहे हैं, ब्लैक रॉक जो है दुनिया का सबसे बड़ी फंड मैनेजमेंट कंपनी है, तो इस बात का भी डेफिनेटली फ़र्क पड़ेगा ही पड़ेगा। इसीलिए अगर हम देखेंगे तो अब लोगों की जो उम्मीदें हैं इससे पहले के हिसाब से और ज़्यादा इंक्रीज़ ही हो रही हैं, और आने वाले दिनों के हिसाब से आ, ये अच्छे टारगेट के लिए जा सकता है। चांसेस जो है इस बात के नज़र आ रहे हैं। ब्रोकरेज फर्म ने इसमें बाई की रेटिंग इनिशिएट करी है और दो सौ नब्बे रुपये के टारगेट, दो सौ नब्बे रुपये के टारगेट के आर चौकसी की तरफ से दिए गए हैं। ये भी आप देख लीजिए, ये के आर चौकसी की रिपोर्ट है, तो इन्होंने एक बेहतरीन टारगेट भी JIO FINANCIAL Services के लिए दिए हैं। अभी टारगेट कब आएंगे, कितने आएंगे, ये कहा नहीं जा सकता, लेकिन हाँ फिलहाल सिचुएशन जो है, उम्मीदें स्पेशली जो है वो इससे अच्छे की ही लगाई जा रही है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, ज़्यादा बेल आइकन दबाना, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँगा आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। और दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन एंड Information पर्पज से, ये तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल भी ना देखें। Thank you.